वंस अगेन आप लोगों का स्वागत है इस चैनल पे आने के लिए। आप देख रहे हैं माई यूट्यूब चैनल को। आज की इस वीडियो में हम लोग अरब सिविलाइजेशन यानी इस्लाम धर्म का जो डोमिनेशन है पूरे वर्ल्ड पे किस तरह से बढ़ा और मोहम्मद द प्रोफेट कौन थे उनके बारे में हम लोग देखेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। किसी भी सिविलाइजेशन को पढ़ने से पहले, स्टार्ट करने से पहले आपको इसका मैप मैप वेरी इंपॉर्टेंट होता है यार। मैप के बिना आपको थोड़ा समझने में बहुत ज़्यादा दिक्कतें आएंगी, तो मैप को आप लोग ध्यान में रखिए throughout the video. Arab civilization, Arab empire, Islam empire, तीनों नाम बोलो, बात एक ही आ जाएगा। यह एक तरह से इस्लाम का कैसे उदय होता है पूरे वर्ल्ड में, इस्लाम कैसे पिक्चर में आते हैं पूरे वर्ल्ड में, उसका कहानी है। तो अरब सिविलाइजेशन को पढ़ने से पहले मैं चाहता हूँ कि आप लोग इसका जो बैकग्राउंड हिस्ट्री है उसको थोड़ा सा समझिए, ताकि आप लोग इसको समझ जाएंगे तो आप लोग कनेक्ट करके चलेंगे, आपको पीछे वाली चीज़ पता रहेगी तो आगे वाला ज़्यादा समझ में आएगा। तो अरबी, अरब के लोग कौन होते हैं और इनका अस्तित्व क्या होता है? इनका पूरा का पूरा अस्तित्व जो है सातवीं सेंचुरी के बाद आता है। इनसे पहले ये लोग कहाँ पर होते हैं और क्या करते हैं उनको समझते हैं। तो सातवीं सेंचुरी के पहले के लोग जो अरब में रहते थे वो कैसे रहते थे? तो आप लोगों को भी पता है कि अरब जो है एक पेनिनसुला कंट्री है। पेनिनसुला कहने का मेरा सेंस ये रहता है कि पेनिनसुला मतलब होता है कि तीन ओर से पानी से घिरा हुआ होता है और एक ओर से ज़मीन से। सो जैसा कि अपना इंडिया भी देखिए, एक तरफ बे ऑफ बंगाल है, एक तरफ आपका अरेबियन सी है और नीचे में इंडियन ओशियन है। तीन तरह से आपको आपके सागर से घिरा हुआ है कि नहीं, और ऊपर में बाकी चाइना वगैरह है, वो सभी ज़मीन वाला एरिया है, तो उसको पेनिनसुला कंट्री बोलते हैं। तो अरब भी एक पेनिनसुला कंट्री था और यहाँ के जो लोग थे सभी चीज़ से वंचित थे, एक तरह से पूरा देहाती टाइप का, पूरा गांव टाइप का रहन सहन था इन लोगों का। फिर और इनके जो सभी पड़ोसी देश थे वो लड़ाई वगैरह में बिजी थे। मैंने पिछले वीडियो में कवर करा है, जैसे कि आपका ROMAN Empire, पर्शियन एम्पायर, ये सभी जो है आपस में लड़ रहे थे। लेकिन अरब वाला जो रीजन था वो पूरा का पूरा सेफ था और यहाँ पे कोई लड़ाई कोई लड़ाई वगैरह नहीं होता था, तो ये सेफ जगह था। तो जितने भी यूरोप के लोग थे वो जानते थे कि सारा जगह में तो लड़ाई चल रहा है, तो उधर से हम लोग जाएंगे, ट्रेड वगैरह करेंगे, व्यापार, उधर से अपना गाड़ी ले जाएंगे, बीच में बम फोड़ दिया तो वो गाड़ी उड़ जाएगा, तो वो सब खतरा मोल लेना नहीं चाहते थे, तो वो सेफ जगह ढूंढ रहे थे। तो अरब उनको जो लोकेशन मिला, अरब तो पूरा सेफ था, तो सारा का सारा ट्रेड जो है फिर यहाँ से होने लगा अरब से। अरब से लोग जाके गुजरने लगे और अरब एक ऐसे लोकेशन पे है यार, आप लोग मैप में देखेंगे यहाँ से आप लोग सभी जगह जा सकते हैं, एशिया में जा सकते हैं, अफ्रीका में जा सकते हैं, उधर यूरोप से आ सकते हैं, मतलब बहुत अच्छा लोकेशन है ट्रेड करने के लिए। तो वहाँ से जो है आपका ये अरब वाला रीजन बहुत सेफ था, यहाँ पर लड़ाई झगड़ा कुछ नहीं होता था, तो इसी कारण सभी जगह से फिर यहाँ से आते थे और यहाँ पर एक तरह से रास्ता बन गया था, ट्रेडिंग रूट बन गया था और यहीं से सब लोग ट्रेड करा करते थे। अब इतना आप लोग दिमाग लगाओ, जहाँ से ट्रेड होगा, मतलब ये अरब है, यहाँ से सब लोग आ रहे हैं, ट्रेडिंग रूट कर रहे हैं, तो ये अपने आप ये डेवलप होगा ये कंट्री। तो क्या होता है, जब छठवीं सेंचुरी के आधा आधा पहुँचता है, second half of six century में ये डेवलप होना स्टार्ट हो जाता है। तो यहाँ पर इनका डेवलपमेंट एक तरह से बहुत तेज़ी से होने लग जाता है।
आपका अरब का, और यह डेवलप्ड होने लग जाते हैं। और इनका जो एक जगह है वो फेमस हो जाता है मलक्का, जिसका नाम है, वो मलक्का ट्रेडिंग रूट के लिए काफ़ी फेमस हो जाता है। मतलब इसको जंक्शन कहा जाता है। आई होप जंक्शन मतलब पता होगा, जंक्शन पे जहाँ पे सारी जो रास्ते हैं आकर एक जगह मिलती है उसको जंक्शन कहते हैं। अब जैसे कि पटना जंक्शन हो गया, दिल्ली जंक्शन हो गया, सारा जंक्शन आप लोग को तो आइडिया होगा ही जंक्शन का मतलब। तो मलक्का जो उस टाइम पे था अरब में, वो जंक्शन बन चुका था ट्रेडिंग के लिए और व्यापार बहुत ज़ोर शोर से हो रहा था। तो ये जो था एक तरह से डेवलपमेंट का बहुत बड़ा कारण बना उस टाइम पे। हमेशा से याद रखना, अरब पूरा डेजर्ट वाला एरिया था और वहाँ पे कोई गाड़ी और बी एम डब्ल्यू ऐसा वगैरह नहीं चलता था। बहरहाल मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ, उस समय पे बी एम डब्ल्यू ये सब कार मोटरसाइकिल वगैरह इन्वेंशन नहीं हुआ था। मैं बस आप लोग समझने के लिए, आप लोग समझिए कि उस समय पे जो एकमात्र तरीका था ट्रैवलिंग करने का वो था कैमल। ऊँट के ज़रिए आप ट्रेड करते थे, आप ट्रैवल करते थे दूसरी जगह पे, क्योंकि सारा का सारा काम जो अब आदमी कितना ढो के ले जाएगा सामान को, ट्रेड करेगा, बताइए कितना व्यापार करेगा। तो कैमल पे सारा सामान लाद करके फिर एक दूसरे एक कंट्री से दूसरे कंट्री में ये सारा ट्रेडिंग हुआ करता था। तो कैमल का बहुत ज़्यादा रोल था। एंड फिर क्या होता है, मैंने आपको बताया छठवीं सेंचुरी के आधे आधे में सारा जो यहाँ पर सेफ जगह था और सारे लोग यहाँ से फिर गुजरने लगे। गुजरने के कारण ये जो कंट्री है आपस में फिर डेवलप होने लगा और एक तरह से छठवीं सेंचुरी का आधा आधा पूरी तरह से डेवलप हो गया। फिर सातवीं सेंचुरी का बात करते हैं जो कि आपका मेन टॉपिक है और बुक में जो दिया गया है सातवीं सेंचुरी के बाद से ही दिया गया है। सातवीं सेंचुरी के बाद से ही इस्लाम जो है वो अपने पिक्चर में आते हैं। इसके पहले ये ब्लर ब्लर थे एक तरह से, कहने का मतलब इस्लाम पहले भी थे, ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये इस्लाम धर्म है जो सातवीं सेंचुरी के बाद उदय हुआ है। इस्लाम धर्म के लोग पहले से, बहुत पहले से थे, लेकिन इनका कोई अस्तित्व नहीं था। खुद ये इस्लाम थे, बहुत कम मात्रा में थे, बहुत कम इस्लाम के फॉलोअर थे। लेकिन सातवीं सेंचुरी के बाद ये जो आपके दिख रहे हैं ना, एक नाम है, इनको नाम याद रखना, ये जिनका नाम है मोहम्मद द प्रोफेट, इनको अल्लाह का मसीहा भी कहा जाता है। और इस्लाम धर्म को इतना ज़्यादा विकास सबसे पहले प्रोवाइड करने वाले भी यही बनते हैं। ये ना होते तो इस्लाम धर्म आज की डेट में जो इतना फैला हुआ मिलता है, पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और आपका सीरिया, सब जगह आपको इस्लाम दिखता होगा, ऑलमोस्ट सभी जगह मिल ही जाते होंगे इस्लाम के लोग। तो नींव जो है इन्होंने रखा था मोहम्मद द प्रोफेट ने, और इन्हीं के कारण जो इस्लाम है आज की डेट में इतना ज़्यादा फैल चुका है। और इनका जो एम्पायर है ना, आप देखेंगे जब मैप में बहुत ज़्यादा इन्होंने फैलाया है। इस्लाम को इस तरह से फैलाया कि ये अपने समय का सबसे बड़ा एम्पायर बन चुका था। सो अल्लाह के जो मसीहे हैं मोहम्मद द प्रोफेट ने, उनके टीचिंग ने बहुत सारे लोगों को प्रभावित किया, अट्रैक्ट किया अपनी तरफ, और बहुत सारे लोग जो हैं इस्लाम धर्म को फॉलो करने के लिए खींचे चले आए। इस्लाम धर्म को बहुत सारे लोगों ने फॉलो किया और किनके कहने पे किया? इनके टीचिंग पे, मोहम्मद द प्रोफेट के टीचिंग पे ये सारा हो पाया। तो इनका नाम तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है इस्लामिक लोग के लिए कि सारे के सारे लोग, मतलब इनका एम्पायर देखेंगे, सारे लोग ने इस्लाम धर्म को बहुत ईजिली अपनाया और बहुत ही सुकून पाया इसको अपना करके इस्लाम धर्म को। और इस्लाम धर्म को अपनाने का मेन दो ही रीज़न था, इनको बहुत ही ज़्यादा पीस मिल रहा था, सुकून मिल रहा था, और एक तरह से बोले तो इनको बहुत ज़्यादा शांति मिला इस्लाम धर्म को अपनाने में। तो इनका टीचिंग जो था मोहम्मद द प्रोफेट का काफ़ी ज़्यादा शानदार रहा। और इनके बारे में जो बताया गया है, Muhammad the prophet of Islam, इस्लाम के जो मसीहा हैं उनका जन्म जो होता है मक्का में होता है। मक्का जो मैंने बताया ना, जहाँ पर ट्रेडिंग रूट बना था, वो अरब में ही एक जगह है जिनका नाम मक्का है, वहाँ पे इनका जन्म होता है। कब होता है? 570 एडी में। तो ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। 570 एडी में इनका मक्का में जन्म होता है मोहम्मद द प्रोफेट का। और इनके कारण नया रिलीजन बना इस्लाम, जो कि अरेबिया में स्टार्ट हुआ और बहुत ही बड़ा एम्पायर आगे चल के ये बनता है। तो उस समय पे ROMAN Empire चल रहा था, पिछले वीडियो में कवर है, आप लोग नहीं देखें तो उसको लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। ROMAN Empire जो है उस समय पे चल रहा था। ROMAN Empire उस समय पे एक तरह से ख़त्म होने की कगार पे था जब ये उदय हो रहा था। ROMAN Empire किस तरह से आ, मतलब ख़त्म होता है, ऑक्टेवियन सीजर के बाद ROMAN Empire दो भागों में बढ़ जाता है, Eastern Roman Empire, Western Roman Empire. Western Roman Empire जो होता है फिर अगेन आपका ख़त्म हो जाता है, लेकिन ईस्टर्न ROMAN Empire जो है आगे चलता है, बेंजेंटाइन एम्पायर के नाम से जाना जाता है। उसके बाद क्रिश्चियन लोग के बारे में क्रूसेड्स वाला जो लड़ाई था उसके बारे में मैंने समझाया है। उसके बाद ये इस्लाम का जो उदय है क्रिश्चियनिटी वगैरह के ख़त्म होने के बाद बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से होता है और ये लगभग लगभग Iran, Syria, Palestine, Egypt, Spain to China, सारा का सारा जगह इस्लामिक रीजन हो जाता है और इस्लाम का वर्चस्व बहुत ही तेज़ी से होता है, बहुत ज़्यादा फैल जाता है। आप लोग मैप में देखिए कितना ज़्यादा इनका एरिया है, इतना ज़्यादा एरिया किसी भी एम्पायर का नहीं हुआ होता। तो अपने समय का बहुत ही बड़ा एम्पायर ये बन जाता है। आ, इनके कहने पे, मोहम्मद के कहने पे सारे लोग जो थे मान गए कि Allah was the only God, अल्लाह एकमात्र भगवान है और यही हमारे सुख दुख सब कुछ के कारण है। और जब ये मोहम्मद साहब जी 40 साल के होते हैं जब जा, तब जाके ये प्रोफेट बनते हैं, मसीहा बनते हैं और इनका जो है he had a vision of truth, और ये धीरे धीरे फैलाते हैं। वही सारी चीज़ें बताई गई है जो मैंने अभी डिस्कस कर दिया पहले। और इन्होंने क्या किया, देखिए, Muhammad he forbade the worship of idols and made many enemies. इन्होंने फॉरवर्ड का मतलब होता है मना किया। इन्होंने मना किया कि बहुत सारे आइडियल्स आपके होंगे, उनका वर्शिप करना बंद करो। और इसी कारण इन्होंने जब ऐसा किया तो इनके जो थे बहुत सारे दुश्मन बन गए। बनेंगे कि नहीं? आप किसी को मना करेंगे किसी भी काम करने से तो वो आपके खिलाफ ज़रूर खड़ा होगा। जो इनके दुश्मन बने, एनिमीज़ बने, उसकी उसी के कारण इन्होंने जब इनका जो जन्म स्थान था मक्का, उसको छोड़ के जाना पड़ा इन्हें। उसके बाद ये मदीना में चल जाते हैं। और मक्का एंड मदीना आज की डेट में क्या महत्व रखता है इस्लामिक लोगों के लिए, वो आप जब जाएंगे ना वहाँ पे तो आपको पता चलेगा।
अभी जो लड़ाई आप देख रहे थे जेरूसलम, पैलेस्टीन, इजराइल वाला, उसमें मक्का मदीना का चर्चा आपने न्यूज़ में देखा ही होगा, वही इसी का मैं बात कर रहा हूँ। तो बहुत ही पवित्र जगह है और इसका बहुत धूमधाम से वहाँ पर, जैसे हम लोगों का राम मंदिर है उसी उस तरह से इस्लामी लोग का वो बहुत ही ज़्यादा पवित्र जगह है। तो उसी तरह से फिर ये मक्का छोड़ के मदीना में चल जाते हैं और एक इवेंट चालू करते हैं। इवेंट टुक प्लेस कब? 622 एडी में एक इवेंट स्टार्ट हो जाता है, इसका नाम पड़ जाता है Hijra. It is known as the year of Hijra और हिजीरा को इंग्लिश में माइग्रेशन बोलते हैं। And form it Muslim date era, Hijra संवाद, ठीक है। इन्होंने एक तरह से एक डेट बना दिया और इसको ये लोग आज भी मनाते हैं। देन कुरान, कुरान के बारे में तो आपने बहुत सुना होगा यार, नहीं सुना है तो अभी सुन लो कि कुरान जो है is the holy book of Islam. Islamic लोगों का, जो मुस्लिम लोग हैं उनके लिए बहुत ही पवित्र बुक किताब है। जैसे हम लोगों के लिए गीता है, इन लोगों के लिए कुरान है, बहुत ही इंपॉर्टेंट किताब है। और इसको बताया डिवाइडेड किया गया है बहुत सारे चैप्टर्स में। इनको चैप्टर्स को इस्लामिक लैंग्वेज में क्या कहते हैं, सूरज बोलते हैं, ठीक है। तो चैप्टर्स बोलो या सूराज बोलो, बात एक ही पड़ जाएगा। जिसमें मेनली आपको इस बुक में, कुरान में आपको मोहम्मद के जितने भी उपदेश वगैरह हैं, जो चीज़ें इन्होंने टीचिंग्स वगैरह दी थी बाकी सभी लोगों को, वही सब सारी चीज़ें छाप दी गई है, वही सारी चीज़ें यहाँ पर इस बुक में आपको मिलेगी। तो मोहम्मद जी की सारी चीज़ें इस बुक में फ़ोटोकॉपी कर दी गई है। कुरान के अतिरिक्त, कुरान के अलावा दो और महान महान किताबें हैं, सुन्नाह एंड हदीस। ये दोनों भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इनमें सुन्ना में द प्रैक्टिसेस ऑफ मोहम्मद, जो मोहम्मद ने जितने सारे कामें की वो सारी चीज़ों की चर्चा मिलती है। और हदीस में आपको मोहम्मद जी के जितने भी सारे कथन थी, बोले गए विचारे थे, वो सारे आपको यहाँ पर मिलेंगे। मोहम्मद जो प्रोफेट थे वो सिर्फ रिलीजियस लीडर नहीं थे, वो एक तरह से पॉलिटिकल लीडर भी थे। पॉलिटिक्स भी इनको बहुत अच्छी खासी तरह से आता था। क्वेश्चन ये भी आता है कि मोहम्मद जी का डेथ कब होता है। मोहम्मद जी का डेथ आप लोग यहाँ पर देखिए, आफ्टर हिज डेथ 632 ईडी में इनका जो है इनका निधन हो जाता है। उसके बाद इनके सक्सेसर आते हैं और भी गुरुज आते हैं जिनका नाम लिखा गया है, जिनको खलीफा बोलते हैं। मोहम्मद के बाद जो सक्सेसर इनके हैं उनको नाम खलीफा से, इनका एक और नाम है जिनको कैलिफ्स बोलते हैं। Okay, who led both religious and political authority. इन्होंने पॉलिटिकल एंड रिलीजियस मूवमेंट दोनों को बरकरार रखा। जो मोहम्मद साहब जी कर रहे थे उसको इन्होंने ठीक वही काम इन्होंने भी बरकरार रखा। और जब इनका निधन हो रहा था मोहम्मद जी का, उस समय पे अरब के ऑलमोस्ट सभी लोग, इनका ये जो कोशिश था कि सभी लोग को इस्लाम धर्म में ले आना है, अरब के जो ऑलमोस्ट सभी लोग थे यार, सभी लोग इस्लाम धर्म को अपना चुके थे। इनके मरने से पहले पहले तक, मोहम्मद जी के मरने से पहले पहले तक सारे के सारे लोग, अरब के सारे के सारे लोग इस्लाम धर्म में घुल मिल चुके थे, मतलब अपना चुके थे पूरी तरह से। इस्लामिक स्टेट बन चुका था अरब। यहाँ पर देखिए, nearly all Arabia had accepted new religion, जिसका इस्लाम नाम है, Become unified state before the date of Muhammad, इनका डेट होता है 632 एडी में। वही सारी चीज़ें बताई गई है। और ये भी चीज़ें मैंने शुरुआत में बता दिया कि फिर उसके बाद जो अरेबिया का जो इस्लाम धर्म है वो सारे बहुत सारी जगहों में फैल जाता है और एक बहुत बड़ा एम्पायर बन जाता है। यहाँ पर देखिए, the Arab empire was the largest of that world had seen so far. तो मतलब एक तरह से बहुत बड़ा एम्पायर, अभी तक में सबसे बड़ा एम्पायर जो होता है इस्लामिक एम्पायर ही होता है। और ये कहाँ कहाँ पर फैलता है, इजिप्ट में चला जाता है, सीरिया में भी इस्लामिक धर्म पूरा वर्चस्व ज़्यादा हो जाता है, ईरान में भी इस्लामिक धर्म का वर्चस्व होता है, सेंट्रल एशिया में, नॉर्थ अफ्रीका में, स्पेन में, सारा सारा जगह इस्लाम धर्म का बहुत ही बोलबाला हो जाता है और एक तरह से बहुत ही बड़ा एम्पायर बन जाता है ये इस्लामिक एम्पायर, है ना। मोहम्मद के मौत के बाद खलीफाज लोग जो थे इनके सक्सेसर बनते हैं और उनमें से पहले तीन खलीफाज जो थे जो कहाँ से अपना शासन चलाते थे, मदीना से। मदीना एक जगह था, वहाँ से ही अपना रूल करा करते थे पूरे जगह पे। तो इनका जो कैपिटल है बदल जाता है, कैपिटल का नाम याद रखिएगा खूफा, कुफा नाम है इनका कैपिटल का। प्रोनाउंसिएशन में दिक्कत हो तो आप लोग मैनेज कर लेना, ओके। में बीतता है, फिर आ जाता है 660 एडी। 660 एडी में एक डायनेस्टी आता है जिसका नाम है उमैयद डायनेस्टी, जो क्या करता है वहाँ took over the reins of government and वहाँ पर एक प्रिंसिपल सिटी था जिसका नाम था डैमस्कस। इस सिटी का नाम रख, याद रखिएगा, उस समय का बहुत ही मेन सिटी था इन लोगों का। जैसे जैसे समय बीतेगा नए नए चीज़ें मिलेंगे आपको, जैसे कि 607 में उमैयद डायनेस्टी आता है, उसके बाद 750 में देखिए क्या होता है, ओमैद बेयर द ओवरथ्रोन, इनका समय खत्म होता है, फिर नए लोग आ जाते हैं, इसी तरह से फिर आगे बढ़ा जाता है। कौन आते हैं, अब्बासिड्स। अब्बासिड्स लोग आ जाते हैं और ये अपना नया कैपिटल बना देते हैं। इन सभी का कैपिटल याद रखिएगा, किन के समय पे कौन कैपिटल था, ठीक है। तो पहले थ्री खलीफास थे उनके टाइम पे खुफा कैपिटल था, और बगदाद किन के टाइम पे कैपिटल हो जाएगा, तो ये जो नए आते हैं उमैद के बाद जो नए आते हैं अब्बासिड्स, उनके टाइम पे बगदाद जो होता है नया कैपिटल बन जाता है। और इनके एक फेमस रूलर होते हैं, एम्परर होते हैं, जिनका नाम होता है हारून रशीद। हारून रशीद जो हैं एक फेमस रूलर होते हैं उस टाइम के। और मैं बहुत सारे और भी आते हैं यार जो फेमस हैं, उनका नाम आपको बस याद रखना है। बहुत सारे लेजेंड्स मिलते हैं इस समय पे, many legends was an Abbasids ruler. तो अब्बासिड लगभग 300 सालों तक यहाँ अरब पे राज करते हैं। फिर एक एक ना एक समय इनका भी समय ख़त्म हो जाता है अब्बासिड्स का। उसके बाद टुक्स लोग आ जाते हैं, जिनका ये इनके नाम याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट रूलर होते हैं, सेलजुक टुक्स। ये टुक्स लोग आ जाते हैं। और फिर नेक्स्ट अगली चार सेंचुरी तक यही लोग यहाँ पर राज करते हैं। पंद्रहवीं सेंचुरी में most of this territories came under domination of Ottoman Turks. Ottoman Turks के अंदर सारा का सारा सेंचुरीज जो आपका टेरिटरीज है सारा का सारा ओटोमान टुक्स के अंडर में आ जाता है और यहाँ पर ओटोमान टुक्स का शासन चलता है। हाँ, पिछली वीडियो में मैंने ओटोमान टुक्स के बारे में एक और जिक्र करा था। मैंने बेजेंटाइन एम्पायर जो था उसको ख़त्म करने वाला कोई और नहीं, यही ओटोमान टुक्स था। और बेजेंटाइन एम्पायर कौन सा था बताइए? लेकिन जो ईस्टर्न ROMAN Empire है वो चलता है अगले 1000 सालों के लिए, और उस समय पे 1000 सालों के लिए चलेगा तो फिर क्या होगा कि लास्ट में जो आपका ईस्टर्न ROMAN Empire है उसका खात्मा करने वाला जो होता है वो कोई और नहीं, यही ओटोमान टुक्स होता है। और वो बेजेंटाइन या फिर बोलो ईस्टर्न ROMAN Empire इसको ख़त्म कर देता है और ये कॉन्स्टेंटिनोपल को अपना लेता है, मतलब हथिया लेता है। अब और इनके कंट्रीब्यूशन को हम लोग देखते हैं, इन्होंने वर्ल्ड को क्या-क्या दिया। आपने देखा इनका जो एम्पायर था बहुत ही बड़ा था और एम्पायर बहुत बड़ा होने का तरह से इनके पास ट्रेड भी बहुत ज़्यादा हुआ करते थे और बहुत सारे सिविलाइजेशन से इन लोगों को इंटरेक्ट कर रहे थे, तो बहुत सारी चीज़ें इन लोगों को मिली, नॉलेज मिली। और the Arab made all knowledge their own, सभी को मिक्स करके ये अपना खुद का नॉलेज बना लेते हैं और डेवलप इन फर्दर, और आगे जाके बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल हो जाते हैं और डेवलप करते हैं नॉलेज के फील्ड में। अल राजी, जिसको राहेस भी बोलते हैं, ये एक अरब के साइंटिस्ट है, उन्होंने डिस्कवर करा था true nature of a smallpox. True nature of a smallpox is discovered by Al Razi, ठीक है। एंड एक और हैं जिनका नाम है इवन सीना, एविसीना इनका नाम है। इन्होंने क्या डिस्कवर करा था? इन्होंने ट्यूबरकुलोसिस इन्फेक्शस होता है वो बताया था। तो मैथमेटिक्स में इनका क्या रोल था? मैथमेटिक्स में इन्होंने क्या दिया? इन्होंने कुछ दिया नहीं। ये कि इंडिया का न्यूमेरिकल्स फंक्शन था उसको बोलते थे हिंदी सा। उस फिर इसी को इन्होंने इस तरह से डेवलप किया, इस तरह से पूरे वर्ल्ड में फैलाया और बोला ये मेरा नंबर है, और उसको नाम दे दिया अरबिक न्यूमरल्स। था असली में इंडियन का, लेकिन इन्होंने सबको फैलाया, सबको बताया कि ये अरब से आया है, तो एक तरह से दोगलेबाजी हो गया है। कुछ लिटरेरी वर्क किताबें वगैरह के बारे में देखते हैं इन्होंने क्या-क्या लिखा है। तो अरब सिविलाइजेशन में एक किताब का नाम है रुबैयत, जो इनके द्वारा लिखा गया है ओमर खय्याम, ओमर खय्याम के द्वारा लिखा गया है। उसके बाद एक और किताब है शाहनामा, जो फिरदौसी के द्वारा लिखा गया है। और अरबियन नाइट जो है is the collection of 1001 stories. तो इन सभी किताबों को याद रखिएगा, फेमस फेमस किताबें हैं। देन उसके बाद अरब का खुद का एक स्टाइल था यार, खुद का इनका स्वैग था। कहने का मतलब इनका जो डिज़ाइन था खुद का डेकोरेटिव डिज़ाइन था। जब बिल्डिंग्स बनाते थे तो ये किसी का कॉपी नहीं करते थे, ये इनका खुद का डिज़ाइन था। और इनका बिल्डिंग्स में देखेंगे तो एक डोम लाइक स्ट्रक्चर आपको बना हुआ मिलेगा। आप इनका बिल्डिंग्स का मैं पिक्चर लगा देता हूँ, आप लोग देखिए एक स्क्रीन पे। इस तरह से इनका बिल्डिंग का संरचना था जो कि सबसे अलग था। Small minarets, horse shoe arches, twisted columns, ये सभी अरब से आया है, तो याद रखिएगा अरब का देन है। एक चीज़ और डेवलप किया, इनका जो अलग स्टाइल था राइटिंग का, जिसको कैलीग्राफी बोलते हैं, इनके द्वारा ही दिया गया है पूरे वर्ल्ड में। तो उसके बाद ऑल जितने भी कारपेट देखते हैं, लेदर वर्क देखते हैं, ब्यूटीफुल, जितने भी तलवारें देखते हैं, मयान देखते हैं, silk metal work, इनमैलेड ग्लासवेयर, ये सारी चीज़ें जो हैं इनके द्वारा पूरे वर्ल्ड में दी गई है। तो इनका जनक इन्हीं को माना जाता है। तो बस इतना याद रखिएगा, बस इतना ही आपको पढ़ना है। और जितना भी मैंने शुरुआत में बताया था बैकग्राउंड, वो आपको याद रखना नहीं है। आपको मेन चीज़ें जो बताई गई है, आप लोग यहाँ से सातवीं सेंचुरी के बाद से जो हुआ वो याद रखना है। मोहम्मद जी का नाम याद रखना है और इन्हीं को जनक माना जाता है इस्लाम धर्म का, ठीक है। और इनका जन्म कब होता है, सारी चीज़ें जो मैंने यहाँ पर डिस्कस करा ना, सब याद रखिएगा। बाकी मिलेंगे अगले वीडियो में। अगले वीडियो में देखिए नेक्स्ट टॉपिक जो है आपका मिडवल चाइना। जी हाँ, मिडवल चाइना को हम लोग कवर करेंगे। Thank you for watching my video. Video ज़रा सा भी अच्छा लगे तो, तो वहाँ पे एक नीचे में दिख रहा होगा लाइक बटन, उसको टिप दीजिए। Thank you for watching.